Hello my dear friends, welcome in super coaching classes. आज मैं फिर से आप लोग English spoken का थर्ड पार्ट्स लेकर के आया हूं। आज हम लोग English बोलना सीखेंगे और किस वर्ड्स पे सीखेंगे मेरे प्यारे, किस वर्ड्स को लेकर के हम लोग English बोलना सीखेंगे। आपके बीच आपके सामने लिखा गया HAS, HAVE and HAD से। इन सब की चीजें क्या होता है मेरे प्यारे कि HAS HAVE, सबसे पहले आइए हम लोग देखते हैं HAS HAVE यह क्या है, यह प्रेजेंट टेंस होता है। क्या है, ये प्रेजेंट टेंस है। बट HAD जो है ये क्या है मेरे प्यारे, पास्ट टेंस है। क्या है, पास्ट टेंस, यानी कि HAD बीते हुए समय के लिए यूज करेंगे और HAS जो, जो चला इसके लिए हम यूज करेंगे। बट इन सब की मीनिंग हम क्या पास वस्तुओं के लिए करेंगे। जब हमारे पास कोई भी चीज है, हमारे पास कोई भी चीज है तो वहां पर हम क्या करेंगे, HAS HAVE का प्रयोग करेंगे और इसके साथ ही हम लोग English बोलना क्या करेंगे, सीखेंगे। अभी देखिए कि कितना practice हम लोग अच्छे से करेंगे और अच्छे से English क्या हो जाएगी, आसानी से आएगी मेरे प्यारे। तो आइए हम लोग लेकर के चलते हैं। सबसे पहले आइए हम लोग देखते हैं कि जो HAS है मेरे प्यारे यह किसके लिए यूज होगा, यह सिंगुलर सब्जेक्ट के लिए हो जाएगा। किसके लिए यूज होगा, सिंगुलर सब्जेक्ट के लिए। और जो HAVE है मेरे प्यारे यह किसके लिए यूज होगा, ये प्लूरल सब्जेक्ट के लिए यूज होगा। किसके लिए यूज होगा, प्लूरल सब्जेक्ट के लिए होगा। और जो HAD है मेरे प्यारे ये बोथ के लिए होगा। किसके लिए होगा, बोथ, सिंगुलर और प्लूरल दोनों में। बट यह किसमें होगा, पास्ट में होगा। और ये किसमें होगा, प्रेजेंट में होगा। किसमें होगा मेरे प्यारे, प्रेजेंट में होगा। कि जब मेरे पास कोई वस्तु है तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसका प्रयोग करेंगे। जैसे मैंने कहा कि मेरे पास एक मार्कर है, अब इसकी English क्या होगी। मेरे पास एक पेन है, इसकी English क्या होगी। मेरे पास एक व्हाइट बोर्ड है, इसकी English क्या होगी। तो इन सभी चीजों का अध्ययन हम लोग इसके द्वारा हम क्या करेंगे, सीखेंगे, यानी क्या करना, बोलना सीखेंगे। ठीक है ना मेरे प्यारे। तो आइए हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले हम लोग HAS और HAVE तीनों का एक साथ सीख लेते हैं। इसका स्ट्रक्चर क्या बनेगा कि सबसे पहले आप सब्जेक्ट लिखेंगे मेरे प्यारे, फिर इसके बाद आप क्या HAS, HAVE और HAD का क्या कर देंगे, यूज कर देंगे। ठीक ना मेरे प्यारे। और इसके बाद आपका क्या हो जाएगा, ए और एन लगा देंगे। फिर इसके बाद आपका हो जाएगा नाउन एंड एडजेक्टिव। क्या हो जाएगा, नाउन एंड एडजेक्टिव हो जाएगा। यह आपका स्ट्रक्चर क्या हो गया, क्लियर हो गया मेरे प्यारे। क्या हो गया, क्लियर हो गया। ये अफर्मेटिव है। जब इसका नेगेटिव का स्ट्रक्चर बनाएंगे, जब इसका नेगेटिव बनाएंगे तो क्या हो जाएगा कि आपका सब्जेक्ट हो जाएगा प्लस आपका HAS है HAS रहेगा, लेकिन इसके साथ साथ आप क्या यूज कर देना, डोंट। क्या यूज करना, डोंट या डजंट यूज कर देना, ठीक है ना। प्लस इसके बाद आप HAS, HAVE and HAD का क्या करेंगे, यूज करेंगे। फिर इसके बाद आपका ए और एन लगा दीजिएगा। फिर इसके बाद आपका क्या हो जाएगा, नाउन और एडजेक्टिव। यह आपका किसका हो गया मेरे प्यारे, ये आपका हुआ अफर्मेटिव का। किसका हुआ, अफर्मेटिव का स्ट्रक्चर हो गया है। और एक किसका हुआ है आपका नेगेटिव का स्ट्रक्चर हुआ। दोनों का स्ट्रक्चर याद रखिए, क्योंकि इसी के बल पे हम लोग English क्या करेंगे आज सीखेंगे और अच्छी तरीके से सीखेंगे मेरे प्यारे।
बहुत बेहतरीन तरीके से English क्या करेंगे, सीखेंगे। तो आइए देखते हैं कैसे। जैसे मैंने एक एग्जाम्पल बोला कि मेरे पास एक कलम है, मैंने बोला कि मेरे पास एक कलम है, मेरे पास एक कलम है, तो क्या हो जाएगा? आप बोलेंगे सर I have a pen, I have a pen, मेरे पास एक कलम है। हमने बोला उसके पास एक घड़ी है, उसके पास एक घड़ी है, तो क्या हो जाएगा इसकी English मेरे प्यारे? इसकी हो जाएगा कि he has a watch, he has a watch हो जाएगा। ठीक, यही मैंने बोला कि हमारा पहला, दूसरा एक सेंटेंसेस और देख लेते हैं। मैंने कहा, वो, वो, क्या कहा मैंने कि तुम्हारे पास, तुम्हारे पास एक मोबाइल थी, एक मोबाइल थी। अब देखो इसमें क्या हो जाएगा, थी बीत गया जो पहले थी, तो हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा, you had a mobile, क्या हो जाएगा, you had a mobile. ऐसे हम बहुत सारे सेंटेंस का क्या करेंगे, फॉर्मेशन करेंगे। आपके पास जितनी भी चीजें लेकर के रख लो, जैसे हमने क्या किया कि हमने क्या किया, तीन चार चीजों को लिया है, ए डस्टर हो गया, ए मार्कर हो गया, ए व्हाइट बोर्ड हो गया, ए कैप हो गया, एक मोबाइल ले लेते हैं। जैसे मैंने बोला I have a mobile, मेरे पास एक मोबाइल है। I have a duster, मेरे पास एक डस्टर है। I have a marker, मेरे पास एक मार्कर है। I have a cap, मेरे पास एक कैप है। I have a white shirt, मेरे पास एक सफेद शर्ट है। ठीक, I have, I have a big home, मेरे पास एक बड़ा घर। I have a bag, मेरे पास एक बैग है। I have a beautiful bag, मेरे पास एक सुंदर बैग है। ही है, he has a beautiful bag, उसके पास एक क्या है, सुंदर बैग है, सुंदर bag. I have a chair, मेरे पास एक कुर्सी है। I have a table, मेरे पास एक क्या मेज है। I have a smartphone, मेरे पास एक स्मार्टफोन है। You have a smartphone, तुम्हारे पास एक स्मार्टफोन है। You have a watch, तुम्हारे पास एक घड़ी है। ओके गाइस, तो ऐसे ही बहुत सारे सेंटेंस यहाँ पर क्या करिएगा, सेंटेंस का फॉर्मेशन करेंगे और बनाएंगे, और ऐसे बहुत सारे सेंटेंस का फॉर्मेशन करके सेंटेंस क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। लेकिन हम लोग यहीं पर नहीं रुकना है, हम लोग यहीं पर नहीं रुकना है, हम लोग आगे की तरफ चलना है, क्योंकि हमें English बोलना सीखना है मेरे प्यारे। मैंने कहा ना कि out of practice you can never speak English. If you want to speak so you will have to do practice, because practice is everything for us for speaking English. Okay, अगर आप अपनी English को इंप्रूव करना चाहते हैं, if you want to improve your English, तो definitely all my dear students, all my dear friends, now you have to do practice. Practice आपको करना पड़ेगा, because I have already told you, मैं आपको पहले ही बताया हूं और मैं बता रहा हूं क्या कि out of practice you can never speak, you can never speak, you can never speak. If you want to speak so you will have to do practice. Okay guys, इसे याद रखिएगा मेरे प्यारे। तो आइए हम लोग क्या करते हैं, यहीं पर थोड़ी रुकना, हम लोग, हम लोग आगे की तरफ चलना, क्योंकि हमें English बोलना क्या करना आसानी से सीखना है।
अब देखो इसमें अभी तक आपको एक परसेंट English नहीं आ रहे थे, हाँ सर मेरे पास एक किताब, इसको क्या कहेंगे English में, मेरे पास एक घड़ी है, इसको English में क्या कहेंगे। अभी तो मैंने आपको बता दिया ना सर कि हाँ सर अगर आपके पास एक घड़ी है, कोई बोला भाई इसको English में बोलो, बोलो इसको, तो डोरेमोन बोलता I have a watch, I have a watch, मेरे पास एक घड़ी है। I have a smartphone, मेरे पास एक स्मार्टफोन है। वाह क्या गजब की English आ रही है ना मेरे प्यारे। तो ऐसे ही English सीखी जाती है। तो आइए क्या करते हैं हम लोग और भी चीजों को क्या कर लेते हैं, देख लेते हैं। अब इसी को हमें लॉन्ग सेंटेंसेस बनाना है। क्या बनाना है? लॉन्ग सेंटेंसेस। किसको लेकर के? हेड को लेकर के, हेड को लेकर के बनाना है। और इसमें एक वर्ड्स को मैं आपको बता रहा हूं, क्या बता रहा हूं मेरे प्यारे? चाइल्डहुड। और आपको पता है चाइल्डहुड मीन्स क्या होता है? बचपन। चाइल्डहुड मीन्स क्या होता है? बचपन। बचपन होता है मेरे प्यारे। जैसे मैंने एक सेंटेंसेस इसी उठा लिया कि I had a, I had a pencil in my childhood. बचपन में मेरे पास एक क्या थी मेरे प्यारे? पेंसिल थी। क्या थी? बचपन में मेरे पास एक पेंसिल थी। I had a pencil in my childhood. दूसरा मैंने सेंटेंस बोला कि I had a, I had a small phone, I had a small phone in my childhood, in my child, childhood. बचपन में मेरे पास क्या था मेरे प्यारे? एक स्मार्ट यानी छोटा फोन था। क्या था? छोटा फोन था। I have a, I have a all in book in my childhood. मेरे पास बचपन में ऑल इन वन बुक थी, यानी बाल पोथी थी। Okay, I had a, I had a watch, I had a beauty, beautiful watch in my childhood. बचपन में मेरे पास एक सुंदर सी घड़ी थी। तो हम ऐसे क्या करेंगे, सेंटेंस का फॉर्मेशन करेंगे। अभी देखिएगा इन सब सारे सेंटेंसेस को एक साथ कंबाइन करेंगे, वाह क्या खूबसूरत English बनेगी, कितनी अच्छी English बनेगी आप सोच नहीं सकते थे अभी जब कंबाइंड होगा सेंटेंसेस। इस पे आइए एक सेंटेंसेस हम लोग क्या कर लेते और बना लेते हैं मेरे प्यारे। जैसे एक सेंटेंसेस को क्या कर लेते और बना लेते हैं, जैसे मैंने बोला मेरे प्यारे, आ, you had, you had a black, you had a black jacket in your childhood, in your childhood. देखो क्या गजब के बना। ये कह रहा है you had a black jacket, यानी क्या था मेरे प्यारे? ब्लैक जैकेट, यानी तुम्हारे पास एक क्या थी? ब्लैक काली जैकेट थी। कब? इन योर चाइल्डहुड, आपके बचपन में। आपके बचपन में एक क्या था? काली जैकेट थी, ठीक ना मेरे प्यारे। तो यही है, ऐसे ही हम लोग क्या करेंगे, सेंटेंस का फॉर्मेशन करेंगे। प्लीज राइट your copy और practise करना ना भूलिए। यही तो हमारा क्या है, मेन पावर होगा practise हमारे लिए, क्या English के क्षेत्र में बेस्ट बनने के लिए, क्योंकि आजकल हर एक जॉब के लिए English क्या है, कंपलसरी है। इसलिए आपके बीच ये सुपर संस्था आपको देगी बहुत ही बेहतरीन English का क्लास है, और जिसके सहारे आप आसानी से क्या करना सीख जाएंगे, English बोलना मेरे प्यारे।
आसानी से सीख जाएंगे। प्लीज राइट your copy मेरे प्यारे, या स्क्रीनशॉट लीजिए, बाद में लिख लीजिए, कॉपी पेन निकाल के बैठा कीजिए ताकि प्रैक्टिस करने आपको क्या मिले, आसानी हो जाए, ठीक ना। तो आइए अब हम लोग सीखेंगे इन सारे सेंटेंस को कंबाइन करके, यानी अब सीखेंगे इन लोग सेंटेंस को आपस में कंबाइन करेंगे तो अब देखिए कितना खूबसूरत English आ जाए, जो कभी आपको नहीं आ रहे थे आज के बाद आएगी मेरे प्यारे। तो ठीक है, तो राइट उस कॉपी ऑल my dears, तो आपको लिख चलते हैं। चलिए अब देखिए हम लोग बनेगा क्या खूबसूरत सेंटेंस। देखिए कैसे, आप कैसे बनेगा, जब इसका करेंगे मेरे प्यारे तो आप सबसे पहले क्या लिख दीजिएगा, आई। क्या लिखेंगे, आई। आई के बाद आपके यूज करते हैं had, had के बाद डॉट डॉट, इसके बाद लगाइएगा in my childhood, in my childhood, but एक वर्ड और जोड़ देना now, but now, इसके बाद क्या लगा दीजिएगा, I, I don't, I don't have, और बाकी सब सेम को क्या कर लेंगे, उतार लेंगे। ये देखिए आपका क्या हुआ, स्ट्रक्चर हुआ। और इसी स्ट्रक्चर के सहारे आपको English क्या करना है, बोलना है। कैसे बोलेंगे मेरे प्यारे, तो आइए देखते हैं हम लोग English कैसे। जैसे मैंने एक क्या बोला, एक हिंदी का सेंटेंस मैंने लिखा कि मेरे पास, मेरे पास, मैं यहां से लिखिए, बचपन में, बचपन में मेरे पास एक घड़ी थी, लेकिन अब, अब नहीं है, लेकिन अब नहीं है। यानी बचपन में मेरे पास एक घड़ी थी, ये हिंदी का सेंटेंसेस आपका हुआ। अब इसको English में कैसे करना, आपके पास समस्या नहीं सर, एकदम इजी आपके लिए। कैसे मेरे प्यारे, आइए देखते हैं हम लोग। हम इसको कर सकते हैं कि क्या कर सकते हैं, I had, I had a watch, I had a watch in my childhood, I had a watch in my childhood, but now, क्या लगाएंगे, बट now, लेकिन अब I don't have, but now I don't have, but now I don't have. तो इस तरीके से ऑल my dears आप लोग बहुत सारे सेंटेंस का फॉर्मेशन करेंगे। आइए हम लोग दो एक एग्जांपल और देख लेते हैं। जैसे मैंने क्या कहा मेरे प्यारे, कि हमने एक एग्जांपल बोला नंबर दो, मैंने कहा है आपसे कि I had a car, I had a car in my childhood, I had a car in my childhood. यानी मैंने कहा क्या, I had a car in my childhood, बचपन में मेरे पास एक कार थी कि but now, but now I don't have, but now I don't have, लेकिन अब नहीं है। बचपन में मेरे पास कार थी लेकिन अब नहीं है। ऐसे ही मेरे प्यारे आइए हम लोग तीसरा क्या कर देते देख लेते हैं। जैसे मैंने क्या कहा कि I have a, I have a friend, I have a friend in my, मेरे पास क्या, यानी I had a, I had a friend in my childhood, बचपन में मेरे पास दोस्त थे, but now, but now I don't have, but now I don't have, ठीक ना माय डियर। तो इस तरीके से जैसे मैंने ते-, और एक सेंटेंसेस क्या कर दिया, और तो इसी तरीके से आप बहुत सारे सेंटेंस का फॉर्मेशन करेंगे और बहुत सारे सेंटेंस का फॉर्मेशन करेंगे, English आपके लिए बन जाएगी एकदम से इजी ऑल माय डियर्स, एकदम सरल हो जाएगी। केवल आप Practice कीजिएगा, because practice is everything for us. अगर आप कोई भी काम सीख रहे हैं, कोई भी काम करना सीख रहे हैं, तो उस पर आपको Practice चाहिए, क्योंकि बिना Practice के आप कुछ कर ही नहीं सकते। अगर पहली बार करेंगे कुछ तो जरूर मिस्टेक हो जाएगी, दूसरी बार करेंगे मिस्टेक होगी, तीसरी बार करेंगे तो मिस्टेक होगी, लेकिन उसके बाद धीरे-धीरे एक आदत सी पड़ जाएगी करने से, फिर आप गलतियां कर ही नहीं सकते। तो इसलिए कहा जाता है कि English सिर्फ शुरू तो कीजिए, आप English बोलना शुरू कीजिए, एंड तो पूरा हम करवा के रहेंगे मेरे प्यारे, करवा के रहेंगे, केवल आप स्टार्ट तो कीजिए ना। तो आइए एक सेंटेंसेस हम लोग क्या कर लेते हैं और देख लेते हैं। जैसे मैंने क्या कहा मेरे प्यारे, कुछ और भी चीजें उठा लीजिएगा। जैसे मैंने बोला कि I had a pencil, I had a pencil in my childhood, in my childhood, बचपन में मेरे पास क्या थी मेरे प्यारे, पेंसिल थी, but now, but now I don't have, लेकिन अब क्या है, नहीं है। ऐसे ही बहुत सारे सेंटेंस का फॉर्मेशन करना और English आपकी बन जाएगी एकदम आसान। यह आपको SUPER COACHING CLASSES आपको बहुत ही आसानी से सिखा देगी। क्या सिखा देगी? English बोलना, ठीक ना मेरे प्यारे। तो चलिए write your copy all my dear, इस पे आपको बहुत सारे सेंटेंस का क्या करना, फॉर्मेशन करना और Practice करना है। आपको Practice करना है और Practice करके घर पे आप आसानी से Practice कीजिएगा। और घर पर Practice करने के बाद, Practice करने के बाद ऑल माय डियर्स, अगर आप घर पे Practice कर रहे हैं, जो भी आप English की Practice कर रहे हैं, उसे तुरंत आप रिकॉर्ड कीजिए, वीडियो रिकॉर्ड करके हमारे पास भेज दीजिए और फिर उसको आपको बता दिया जाए हाँ उसमें गलतियां क्या है, उसमें गलती क्या है। हमारे व्हाट्सएप नंबर पे आप क्या कर दीजिए, उसे सेंड कर दीजिएगा, ताकि आपकी जो गलती है उससे हम लोग पकड़ के वह चीजें आपको बता, हाँ ये गलती आती है, इसको आप दूर कीजिए। और जब Practice करेंगे definitely all my dears you can learn English, आप English सीख सकते हैं, यू कैन स्पीक, आप बोल सकते हैं, यू कैन टॉक टू आप अदर पर्सन, आप किसी अन्य व्यक्ति से कर सकते हैं इनटू English लैंग्वेज, अंग्रेजी भाषा में।
आप अंग्रेजी भाषा में किसी से भी बात कर सकते हैं, बिकॉज आजकल English भी क्या है हमारे लिए बहुत ही कंपलसरी है। किसी भी जॉब के लिए English क्या है, हर एक फील्ड में English कंपलसरी है, अनिवार्य है, मैंडेटरी है माय डियर्स। इसलिए आपको English सीखना जरूरी है। अगर आपको English में प्रॉब्लम्स है तो ज्वाइन कीजिए कोचिंग सेंटर। डेफिनेटली ये कोचिंग क्लासेस आपको बहुत ही कम समय में English का ज्यादा इंप्रूवमेंट्स क्या करेगी, देगी। All my dears, please write your copy और इस पे आपको Practise करना और बहुत सारे सेंटेंस को Practise करके कीजिएगा और आपको कोई मिस्टेक आए तो उसे बताइएगा, वह मिस्टेक्स आपको, वह गलतियां आपको दूर कर दी जाएगी, ठीक ना मेरे प्यारे। आपको और आपका वीडियो अच्छा लग रहा था माय डियर्स, प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूले और आगे शेयर्स करना ना भूले और अपने रिलेशंस के जितने भी आपके साथी है सबके पास वीडियो को शेयर कीजिए और सबके पास जितने आपके फ्रेंड है सब लोगों के पास शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी English कुछ ना कुछ पॉइंट्स, कुछ ना कुछ English आ जाए, क्योंकि हर एक जॉब के लिए सरकारी गवर्नमेंट प्राइवेट जॉब के लिए English क्या आजकल कंपलसरी हो चुकी है मेरे प्यारे। धन्यवाद ऑल माय डियर्स।